हेलो एस्पिरेंट्स, I hope आप सभी अच्छे होंगे। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि जो UGC NET examination जो होता है आपके साल में दो बार ये कंडक्ट होता है। तो इसी कड़ी में जो है पिछले कल ही जो है यूजीसी के द्वारा जो है एक और नोटिफिकेशन निकाली गई है जो आपके जून मंथ के लिए जो आपका नेट एग्जामिनेशन होने जा रहा है। तो उसके जो है 20 अप्रैल से फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो चुके हैं और जो कि आपके 10 मई तक यहाँ पर एग्ज़ाम आप, आपके जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल होंगे। तो आपको पता है कि किसी भी आपके ऑल ओवर इंडिया में यदि आपको कॉलेज कैडर में असिस्टेंट प्रोफेसर लगना है या अदर जैसे कि जेआरएफ आपने अर्न करनी है तो आपको यूजीसी का जो है नेट एग्जामिनेशन क्लियर करना पड़ता है। जो उसमें टॉप के कैंडिडेट जो थ्री परसेंट रहते हैं उन्हें जेआरएफ जो है जेआरएफ मिलती है, जिसमें कि आपके लगभग फोर्टी थाउजेंड तक पर मंथ आपको स्कॉलरशिप दी जाती है। और नेट के थ्रू आप किसी भी इंडिया के किसी भी कॉलेज में कॉलेज कैडर के लिए असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आप एलिजिबल हो जाते हो। तो ये जो है काफ़ी अच्छी आपके लिए एक मौका है कि आप UGC NET को क्लियर करके स्कॉलरशिप भी अर्न कर सकते हो और साथ में आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी कॉलेज कैडर के लिए पूरा कर लेते हो। तो आप आ, हम इसमें देखते हैं कि कब कब इसकी जो है ऑनलाइन फॉर्म फिल करने की डेट रखी गई है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि पब्लिक की नोटिस है opening of the online portal for submission of online application from UGC NET June 2024। तो जून के लिए जो है आपका ये नेट एग्जामिनेशन फॉर्म फिल हो रहा है और 83 सब्जेक्ट्स में आपका ये ओएमआर बेस्ड आपका एग्जामिनेशन होगा पेन पेपर मोड में आप दे सकते हैं। और यहाँ पर इन्होंने बताया कि इसमें जो है अपॉइंटमेंट आपकी रहती है वो आपके assistant professor admission to PhD and admission to PhD only in Indian universities and college, यानी कि एलिजिबिलिटी आपकी असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए रहती है और आपकी पीएचडी प्रोग्राम जो रहते हैं उसके लिए आपकी एलिजिबिलिटी जो है नेट जेआरएफ रहती है। तो ये आपके पास एक अच्छा मौका है कि नेट जेआरएफ को क्लियर करके आप इसमें एलिजिबल हो सकते हो। और जेआरएफ में यदि आपका नाम आता है तो आपका जो है पीएचडी प्रोग्राम में आप एनरोल हो जाते हो। साथ में आप, आपको जब तक आपकी पीएचडी कंप्लीट नहीं हो जाती तब तक जो है आपको स्कॉलरशिप भारत सरकार के द्वारा दी जाती है, जो लगभग फोर्टी थाउजेंड के आसपास रहती है। तो आप दे सकते हैं। अब इसमें आप शेड्यूल दे सकते हैं कि कब से कब आपके जो है ये फॉर्म स्टार्ट हो रहे हैं। सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन आप दे सकते हैं कि बीस अप्रैल से ये स्टार्ट हो चुके हैं और 10 मई तक ये आपके फॉर्म फिल होंगे। और last date of submission of examination fee, तो आप 11 और 12 मई को जो है इसकी जो है फ़ीस डिपॉजिट करवा सकते हो। उसके बाद जो लिंक है वो डिसेबल हो जाएगा। और करेक्शन यदि आपने अपने फॉर्म में करनी है तो उसके लिए डेट यूजीसी के द्वारा रखी गई है 13 और 15 मई के बीच में जो है आप अपने जो है फॉर्म में करेक्शन कर सकते हो। और जो एग्जामिनेशन सेंटर आपको बाद में बताया जाएगा। और डेट ऑफ एग्जामिनेशन जो है इस साल का जो UGC NET का एग्ज़ाम होगा वो यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है कि 16 जून को जो है इसका एग्ज़ाम होगा।
तो आप देख सकते हैं ये भी यहाँ मेंशन कर दिया गया है और साथ में ही आपके पास एप्लीकेशन फ़ी भी यहाँ मेंशन की गई है कि आपको कितने कितने फ़ीस पे करनी होगी। जनरल कैटेगरी के जो कैंडिडेट है उन्हें ग्यारह सौ पचास रुपये फ़ीस देनी होगी और जनरल ई डब्ल्यू एस और O B C non creamy layer को छः सौ रुपये फ़ीस और एस सी एस टी और थर्ड जेंडर जो रहते हैं उन्हें तीन सौ पच्चीस रुपये फ़ीस देनी होगी। तो ये आपकी फ़ीस क्राइटेरिया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर उन्होंने बताया कि ऑनलाइन मोड से ही जो है आपके फॉर्म ये एक्सेप्ट किए जाएंगे। तो आप जो है जो यहाँ पर वेबसाइट दी गई है आप वहाँ पर जा कर के इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, जो कि दस मई तक रहने वाला है। और दस मई के बाद जो है दो दिन आपको फ़ीस डिपॉजिट करवाने के लिए यहाँ दिए जाएंगे। तो उससे पहले पहले ही आप कोशिश कीजिए कि ये फॉर्म भर लें। उसके बाद आपको पता है कि वेबसाइट पर लोड करने, लोड पड़ जाने के कारण कई बार आपके फॉर्म भी फिल नहीं हो पाते हैं। तो आप लास्ट टाइम रश होने के बजाय आप अभी ही अप्लाई इसके लिए कर सकते हो। तो ये नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी था। तो ये जो है नेट एग्जामिनेशन के जो फॉर्म है जून के लिए वो निकल चुके हैं। तो आप इसके लिए आज से ही अप्लाई कर सकते हो और दस मई तक आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि कोई अदर अपडेट आती है तो उसके रिगार्डिंग भी मैं आपको अवेयर करवा दूंगा। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।